तो दोस्तों सीधे हम बात करने वाले एक्सिस बैंक के बारे में और एक्सिस बैंक के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो प्रोविजनली 0.6 पॉइंट सेवन परसेंट के अराउंड की एक छोटी सी यहाँ पर जो है वो हमें गिरावट और इसी के साथ काउंटर के अंदर आज हमें यहाँ पर एक फ्लैट परफॉर्मेंस और एक फ्लैट नेगेटिव क्लोजिंग भी जो है वो देखने को मिल चुकी है। अब देखो दोस्तों, बात अगर हम करें यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए एक्सिस बैंक की, तो इस काउंटर के अंदर भी हमें क्या चलता हुआ देखने को मिल रहा है कि इवन दो आज बैंक निफ्टी हमें मोर देन वन परसेंट तक पॉजिटिव नोट पर क्लोज होता हुआ देखने को मिला, देन टू ये काउंटर हमें नेगेटिव नोट पर ही क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। दैट मीन्स इंडेक्स से अगर कोई स्टॉक अपोजिट चल रहा है दैट मीन्स उसके अंदर है टोटल वीकनेस और आप वहाँ पर जो है वो उसके अकॉर्डिंगली अपना प्लान एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो राइट नाउ यहाँ पर जो है वो फर्दर लेवल्स क्या रहेंगे? सो एक्सिस बैंक का जो ब्रेकआउट जोन है that will be the same that was of the last time twelve hundred। अगर उसके ऊपर निकल गया तो counter as it is one way rally दिखाता हुआ ऊपर बढ़ेगा। लोअर साइड पे सपोर्ट क्या है 1125 से लेकर 1150। अगर ये 25 पॉइंट की रेंज को ब्रेक करके अगर एक्सिस बैंक नीचे निकल गया तो एक वन वे सेल ऑफ भी आप यहाँ पर जो है वो एक्सपेक्ट करके चल सकते हो।